Chanakya IAS academy में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे pralay ballistic missile के बारे में, जो अभी चर्चा में बना हुआ है। भारत चीन सीमा विवाद के बीच रक्षा मंत्रालय ने pralay missile को चीन और पाकिस्तान से लगी बॉर्डर पर तैनात करने का फैसला लिया है। मंत्रालय ने आर्म्ड फोर्सेस के लिए 120 pralay ballistic missile खरीदने की परियोजना को मंजूरी दे दी है। ये पहली बार होगा जब किसी बैलिस्टिक मिसाइल को स्ट्रेटेजिक कैंपेन के तहत तैनात किया जाएगा। ये मिसाइल 150 से 500 किलोमीटर तक अपने टारगेट को निशाना बना सकती है। दिसंबर 2021 में लगातार दो दिन में दो बार इस मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया था। तभी से सेना इस मिसाइल को शामिल करने की दिशा में काम कर रही थी। Pralay को इंटरसेप्टर मिसाइलों के माध्यम से Pralay को रोकना दुश्मन के लिए बहुत ही मुश्किल है। इसकी रेंज में आने वाले दुश्मनों का बचना लगभग नामुमकिन है। इन मिसाइलों को चीन और पाकिस्तान से लगी हुई सीमाओं पर तैनात किया जाएगा। इन्हें सबसे पहले वायुसेना में शामिल किया जाएगा, इसके बाद यह थल सेना का हिस्सा भी बनेंगी। अब हम बात करेंगे Pralay के बारे में। Pralay जमीन से जमीन पर मार करने वाली क्वासी मिसाइल है। pralay missile में सॉलिड प्रोपेलेंट वाला रॉकेट मोटर लगा हुआ है। इसमें नई टेक्नोलॉजी के गाइडेड सिस्टम में state of the art navigation and integrated avionics भी लगाया गया है। रिपोर्ट्स की माने तो Pralay के निर्माण की बात 2015 से ही चल रही थी। डीआरडीओ ने अपने वार्षिक रिपोर्ट में इस मिसाइल का जिक्र किया था। Pralay की खासियत की अगर बात की जाए तो अर्ध बैलिस्टिक सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है ये। इंटरसेप्टर मिसाइलों को धोखा देकर हमला करने में सक्षम है। उड़ान भरने के बाद रास्ते में ही अपनी राह को बदलने की क्षमता रखती है। दुश्मन की वायु रक्षा प्रणाली पूर्णतः ध्वस्त करने में सक्षम है। ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल के साथ मिलकर लंबी दूरी की रणनीतिक रक्षा प्रणाली का काम करने और निर्माण करने में भी सक्षम है। अब हम बात करेंगे कि कैसे ये मिसाइल भारत की इंटरनल सिक्योरिटी में सहायता करेगी। चीन के पास Pralay के स्तर की डोंग फेंग 12 मिसाइल है, जबकि पाकिस्तान के पास गजनवी एम इलेवन और शाहीन मिसाइल है। गजनवी एम इलेवन पाकिस्तान को चीन से मिली है। गजनवी 320 किलोमीटर, एम इलेवन 350 किलोमीटर और शाहीन 750 किलोमीटर रेंज की मिसाइलें हैं। ऐसे में Pralay की तैनाती से दुश्मन की चुनौती का जवाब देने की क्षमता हासिल की जा सकेगी और इंटरनल सिक्योरिटी को मजबूत किया जा सकेगा।
डीआरडीओ ने अभी तक Pralay की गति का खुलासा नहीं किया है, लेकिन pralay missile दूसरे शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइलों की तुलना में ज्यादा घातक बताई जा रही है। इसकी सटीक मारक क्षमता इसे चीन की बैलिस्टिक मिसाइलों का मुकाबला करने में पूरी तरह सक्षम बनाती है। इसे जमीन के साथ साथ कनस्टर लॉन्चर से भी दागा जा सकता है। अब हम बात करेंगे इस मिसाइल की पृष्ठभूमि के बारे में कि कैसे इसकी योजना बनी कि इसे शामिल किया जाए सेना में। इस मिसाइल के बारे में डीआरडीओ द्वारा साल 2015 में ही चर्चा की गई थी। डीआरडीओ ने अपनी वार्षिक रिपोर्ट में बताया था कि यह बैलिस्टिक मिसाइल चीन की बैलिस्टिक मिसाइलों का सामना करने में पूरी तरह सक्षम है। इस मिसाइल की खासियत यह है कि इसे जमीन के साथ-साथ हवा से भी दागा जा सकता है। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन द्वारा तैयार की गई मिसाइल को और भी विकसित किया जा सकता है। सेना चाहे तो इसकी सीमा को और भी बढ़ा सकती है। 2015 से इस सिस्टम को विकसित करने पर काम जारी था। इस तरह की क्षमता के विकास को दिवंगत जनरल बिपिन रावत ने थल सेनाध्यक्ष के रूप में बढ़ावा दिया था। इसके साथ ही हमारा आज का ये टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। हम कल फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much. Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.